Hello friends, welcome to Shilpa's kitchen and recipes. आज मैं बनाने वाली हूँ चने की बहुत ही टेस्टी सब्जी, बहुत ही कम तेल और मसालों से। वीडियो शुरू करने से पहले अगर रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल बटन को भी ज़रूर दबाएं ताकि मेरे आने वाली हर नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं। चने की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 1 कप चना लिया है। चने को मैंने पानी से साफ़ करके 6 से 7 घंटे के लिए भिगो के रख दिया था। चना को प्रेशर कुकर में डालेंगे और साथ ही मैंने यहाँ पे 4 छोटे साइज़ के आलू लिए हैं। आलू को प्रेशर कुकर में डालेंगे। स्वाद अनुसार नमक और 1.5 कप पानी ऐड करेंगे। प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद करेंगे और मीडियम फ्लेम पे 2 सीटी आने देंगे। जब तक कुकर में सीटी लगती है तब तक हम सब्जी के लिए पेस्ट तैयार कर लेते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे ग्राइंडर में 1 इंच अदरक लिया है और 7 से 8 लहसुन की कलियाँ, एक हरी मिर्च, मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। एक मीडियम साइज़ का टमाटर ऐड करेंगे। टमाटर को मैंने रफली चॉप्ड कर लिया है और ग्राइंड कर लेंगे। प्रेशर कुकर में 2 सीटी लग चुकी है और प्रेशर कुकर खुद से ठंडा हो गया है। तो अब हम ढक्कन खोल के चने को चेक करेंगे। आप देख सकते हैं चना अच्छे से बॉयल हो गया है। तो अब हम एक कढ़ाई में 2 चम्मच तेल डालेंगे और तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। और तेल जैसे ही गर्म हो जाए इसमें आधी छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे, 2 तेज़पत्ता और 1 इंच दालचीनी ऐड करेंगे। एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ ऐड करेंगे और प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से फ्राई कर लेंगे। 3 से 4 मिनट बाद प्याज अच्छे से फ्राई हो गया है। तो अब हम इसमें रेडी किया हुआ पेस्ट को ऐड करेंगे और साथ ही आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, 1 छोटा चम्मच चना मसाला पाउडर, स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और मसाले को 4 से 5 मिनट के लिए अच्छे से फ्राई कर लेंगे, जब तक कि मसालों के किनारों से तेल ना निकलने लगे। मसाले को फ्राई करते हुए 4 से 5 मिनट हो चुका है और मसाला अच्छे से फ्राई हो गया है। तो अब हम इसमें बॉईल किया हुआ आलू को हाथों से मैश करते हुए ऐड करेंगे।
और बॉईल किया हुआ चना को भी ऐड करेंगे। चना और आलू को मसालों में चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे और 2 से 3 मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पे। अब मैं इसमें आधा कप पानी ऐड कर रही हूँ। पानी आप अपने हिसाब से डालें, आपको जितना ग्रेवी चाहिए, और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद सब्जी में मीडियम फ्लेम पे उबाल आने देंगे। अब आप देख सकते हैं सब्जी में उबाल आ चुकी है। तो अब मैं इसमें थोड़े से कटे हुए फ्रेश हरा धनिया ऐड कर रही हूँ और मिक्स कर लेंगे अच्छे से सब्जी में। और हमारा बहुत ही टेस्टी चने और आलू की सब्जी रेडी है। इस सब्जी को हम रोटी, पूरी, पराठे के साथ सर्व कर सकते हैं। आप चने की सब्जी को एक बार मेरे तरीके से बना के देखिए, आपको ज़रूर पसंद आएगी। और अपना एक्सपीरियंस शेयर ज़रूर कीजिए कमेंट्स के थ्रू।